ओम नमः सिद्धेभ्यः नमो जीर्णानम सभी को सादर शुद्धात्म वंदन। चलिए आज हम आज के फिर से Songadh संदेश में देखते हैं कि आज हमारे पास कौन सा नया संदेश आया है जो प्रतिदिन सोनगढ़ से प्रसारित होते हैं। ये सोनगढ़ सद संदेश बहुत ही ज्ञानवर्धक और नित्य चिंतन करने योग्य संदेश है। आज का जो संदेश है वह पूज्य बहन श्री बहन के वचनामृत के 223 बोल के आधार से यह संदेश है। तो आइए चलिए हम इस संदेश का पाठ करते हैं। शुद्धात्मा में स्थिर होना वही कार्य है, वही सर्वस्व है। स्थिर हो जाना ही सर्वस्व है। शुभ भाव आए परंतु वह सर्वस्व नहीं है। देखिए कितनी अच्छी बात कही है इस संदेश में कि शुद्धात्मा में स्थिर होना वही कार्य है। स्थिर होने की बात कहाँ कही है? पर द्रव्य में स्थिर होने की बात नहीं कर रही है, या फिर घर में, अपने जॉब में, परिवार में, यहाँ पर स्थिर होने के लिए नहीं कहा है। कहाँ पर कहा है? शुद्धात्मा। अभी शुद्धात्मा कहाँ रहता है? तो यह शुद्धात्मा कहीं और नहीं रहता है, मैं खुद, मैं स्वयं ही शुद्धात्मा हूँ। देखिए हमने पाठशाला में बचपन में भी पढ़ा है ना कि मेरा धाम कहाँ है। शुद्धात्म है मेरा नाम, मात्र जानना मेरा काम, मिलता जहाँ पर पूर्ण विश्राम। तो ऐसा शुद्धात्मा ही मेरा धाम है जहाँ पर पूर्ण विश्राम मिलता है। और वो कैसा है? जहाँ भूख का काम नहीं है, जहाँ प्यास का नाम नहीं है, खांसी और जुखाम नहीं है, आदि व्याधि का नाम नहीं, सतशिव सुंदर मेरा नाम, शुद्धात्म है मेरा धाम। तो ऐसा वह शुद्धात्मा ही अपने आप में कैसा है? परिपूर्ण है। तो ऐसे शुद्धात्मा में स्थिर होने की बात यहाँ पर कही है कि वही कार्य करने योग्य है, वही सर्वस्व है। क्यों सर्वस्व कहा? देखो एक बात क्या कही, पहले स्थिर होना कहा है, दूसरा कहा वही सर्वस्व है। तो सर्वस्व क्यों कहा? क्यों? क्योंकि इसके अलावा कुछ और है ही नहीं। जो सुख हमें चाहिए, जिस सुख के लिए सारे संसार के प्राणी भटक रहे हैं, वो सुख कहाँ है? मेरे ही अंदर में है। तो सर्वस्व सुख वही है, इसलिए वहीं पर स्थिर हो जाना है। फिर आगे क्या कहा? स्थिर हो जाना वही सर्वस्व है। फिर शुभ भाव, शुभ भाव आए परंतु वह सर्वस्व नहीं है। देखिए यहाँ पे पहले तो अस्थि से क्या कहा कि शुद्धात्मा में लीन होना, उसी को ही सर्वस्व मानना, इसी को सर्वस्व कहा है ना, यही कार्यकारी है। अब नास्ति से क्या कहा कि शुभ भाव आए पर उसको क्या नहीं मानना, सर्वस्व नहीं मानना। किसे?
शुभ भाव, अभी हम भूल क्या करते हैं, जो शुभ भाव है उसी को हम सुख मानने लगते हैं, उसी को सब कुछ मानते, सर्वस्व हम शुभ भाव को मानने लगते हैं कि बस शुभ भाव किया और हमने तो बहुत धर्म कर लिया, मंदिर में जाके तीन चार घंटे पूजा पाठ कर ली, पाँच सात आठ घंटे स्वाध्याय कर लिया, मंद कषाय हो गई, तो हमने क्या कह दिया कि अरे हमने तो सब कर लिया, अब हमें सब आ जाता है, स्वाध्याय हो गया, अब हमें सब आता है, अब हमें कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। तो हमने क्या करा, इस शुभ भाव में ही सर्वस्व मान के हम संतुष्ट हो गए। इसी कारण हमारा अभी तक जो है ना धर्म की शुरुआत नहीं हुई है, क्योंकि धर्म की शुरुआत कब होगी, सम्यक दर्शन के साथ शुरू होगी और हमारा जब संसार चक्र का अंत आ, आएगा। तो अभी हमारा वो किनारा नहीं आया है ना, क्यों? क्योंकि हमने अभी तक शुभ भाव में ही सर्वस्व मान के रखा है। तो अभी जो ये हमारी मिथ्या मान्यता है ना, इससे हमें दूर करनी है। और अब सर्वस्व किसको मानना है, अपने निज शुद्धात्मा में, उसी में स्थिर होना है, उसी में कार्य करना है, उसी में रमना है, जमना है, जो भी कोई सब सर्वस्व अपने निज शुद्धात्मा को मानना है। ऐसी यहाँ पे इस संदेश में ये यहाँ पर प्रेरणा दी गई है। तो चलिए अब हम देखते हैं आज की रत्नकणिका, उसमें क्या विशेष बात आई है। आज की यह रत्नकणिका श्री समयसार जी कलश के जीव अधिकार के सेवन नंबर का की जो गाथा है उसके भावार्थ के आधार से लिया गया है। यह ग्रंथ अमृतचंद्र आचार्य जी की मौलिक कृति है जो बहुत ही सुंदर समयसार जी ग्रंथ पर कलश और कलश टीकाएं लिखी सरल करके बहुत ही अद्भुत यह ग्रंथ है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या लिखा है। जैसे अग्नि दाहक लक्षण वाली है, वह काष्ठ, तृण, कांडे आदि समस्त दाह को दहती है। दहती हुई अग्नि दाहाकार होती है, पर उसका विचार है कि जो उसे काष्ठ, तृण और कंडे की आकृति में देखा जाए तो वह अग्नि तृण की अग्नि और कंडे की अग्नि ऐसा कहना सच्चा ही है। और जो अग्नि की उष्णता मात्र विचार विचारा जाए तो उष्ण मात्र है। उसी प्रकार नौ तत्व रूप जीव के परिणाम है, जो नौ परिणाम में देखा जाए तो नौ ही तत्व सच्चे हैं, और जो चेतन रूप अनुभव किया जाए तो नौ ही विकल्प झूठे हैं। देखिए यहाँ पे दृष्टि की बात चल रही है, द्रव्य दृष्टि और पर्याय दृष्टि की। बहुत सुंदर विवेचन आचार्य देव का कि दृष्टि का विषय आपका क्लियर होना चाहिए। तो जैसी दृष्टि से जिस वस्तु को देखेंगे वो वैसी नज़र आएगी। तो यहाँ पर कहा है कि अग्नि तो अग्नि है, स्वभाव उसका अग्नि का उष्णता है, तो ये उसका मूल स्वभाव है। लेकिन अब वो किस चीज़ की है, ये उसकी पर्याय है। तब आप किस तरीके से देख रहे हो कि ये अग्नि काष्ठ की है कि लकड़ी की है कि कपड़े की है, कौन सी अग्नि है, तो अगर आप जिस दृष्टि से देख रहे हो आपको वो सही लगेगा, ठीक है। लेकिन यदि ध्रुव दृष्टि से देखोगे तो वो अग्नि तो अग्नि ही है, ऐसी यहाँ पर बात कही है। तो वैसे ही जीव, जीव के ऊपर ये बात अपने को घट करनी है कि जो जीव है वो कैसा है, चेतन मात्र है। जीव मतलब मैं, यहाँ सारी जो आगम की बातें उसे हमें अपने ऊपर घटा कर लेना है कि यहाँ मेरी बात चल रही है, किसी और जीव की बात नहीं चल रही है। तो मैं कैसा हूँ, मैं एकमात्र चेतन मात्र हूँ। तो जब ऐसा विकल्प करेंगे तो बाकी सारी चीज़ें झूठे लगेंगे, क्योंकि मैं ही एक स्वद्रव्य हूँ, बाकी सब क्या है, परद्रव्य। अब यदि मैं अपने आत्मा को, अपने चेतन स्वरूपी आत्मा को मैं नौ पदार्थ तक रूप देखूं कि मैं पुद्गल हूँ, इसमें राग है, इसमें द्वेष है, इसमें आश्रय हुआ, बंध हुआ, संवर हुआ, ऐसे अगर भेद रूप जानेंगे नौ पदार्थ रूप, तो वो कैसा है, नौ ही द्रव्य सच्चे हैं, तो सभी रूप में हमें सच्चा दिखेगा। तो क्या ऐसा है? नहीं, जीव तो एक ही है, तो वो सब रूप कैसे हो सकता है? तो सब रूप देखेंगे तो वो पर्याय रूप दिखेगा, और पर्याय तो झूठी होती है, व्यवहार होती है, तो वो सच्चा नहीं है। यदि हमें सत्य दृष्टि देखनी है तो एकमात्र एकत्व का अनुभव करना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ भेद है वहाँ पे झूठ है, पर्याय है, और जहाँ अभेद अखंड है सो सत्यार्थ यानी द्रव्या द्रव्यार्थिक नय का कथन है। और जो द्रव्यार्थिक नय की बात चल रही है, द्रव्य दृष्टि की बात चल रही है, तो वही दृष्टि सच्ची है। इस प्रकार यहाँ पर इससे हमें ये समझने को मिलता है। यदि हम इसको एक छोटे से और उदाहरण से समझे ना, तो जैसे रसगुल्ला है, अब उसकी हमने विधि जानी, या हलवा है, हलवे की हमने विधि जानी, तो विधि तो कितनी विस्तार रूप से सब अलग अलग है, उसमें शक्कर लेनी है, आटा लेना है, दूध लेना है, घी लेना है, सबका अपना अपना मेज़रमेंट है, किसको किस समय डालना है, तो सब अलग अलग विकल्प हैं। और यदि आनंद लेना हो तो क्या करना है? आनंद लेना हो तो आपको विधि जानना है? नहीं जानना है। आनंद लेना है तब तो वो वस्तु को उठाओ और ग्रहण करो और आनंद लो। तो ऐसे ही जब हम इसको भेद रूप से अपनी आत्मा को जानेंगे तो भेद रूप से तो बहुत सारे भेद रूप दिखेंगे, लेकिन उसमें आनंद नहीं है, भेद में विकल्प है। जब अभेद एकमात्र चैतन्य शुद्ध आत्मा को अंगीकार करेंगे, उसका ग्रहण करेंगे, तभी हमें उस शाश्वत सुख की, उस आत्मा की रियल रियलिटी में अनुभूति होगी, और वही हमारी सच्ची अनुभूति है, सच्चा सुख है। तो इसी प्रकार हम अपने ऐसे ही शुद्धात्मा में स्थिर हों, जमे, और ऐसे ही आत्मस्वरूप को, एकमात्र चैतन्य स्वरूप आत्मस्वरूप को ही हम अंगीकार करें, उसी का चिंतन करें, उसी का ध्यान करें, उसी का श्रद्धान करें, मनन करें, उसी में लीन हो जाएं और इसी प्रकार हम अपने मोक्ष मार्ग को प्रशस्त करें ऐसी शुद्ध पवित्र भावनाओं के साथ। आज की हम अपनी कक्षा को यहीं पर विराम देते हैं। फिर अगली कक्षा में हम कल मिलेंगे। तब तक जय जिनेंद्र।